असलाम लेकुम मेरा नाम हायाहने और ये चैनल मैंने आनलाइन शार्थ हेंड सिखाने के लिए बनाया है जो हमारा कॉर्स होगा उसमें हम पिट मैन शार्थ हेंड के बुक प्डएंगे यह देख सकते हैं आप पिट मैएन शार्थ हेंड नियो कोर्स हेंड की ये 60 दिन का कॉर्स होगा मतलब 2 मा का और इस बुक की प्राइस जो है वो 80 टू 100 रुपीज है भेंगी बुक नहीं होके इसलिए आप लोग ये बुक ले लें अपने लिए और ये जब हम ये बुक हम जब कम्प्लीट सीख लेंगे तो इसका मतलब ये होगा हमने अपनी शॉर्ट हैंड कम्प्लीट कर ली अच्छा तरीका कार क्या होगा तरीका कार ये है कि लेट करने की वज़ा ही यही थी कि ग्रुप में मिम्बर्स एड़ हो रहे थे स्टुटेंट्स वाटसेप ग्रुप में बॉइस भी एड़ हो रहे थे गर्ल्स भी तो मैं चाह रही थी कि ऐसा नहो कि मैं कोर्स टार्ट कर दूँ और उसके बाद फिर एड़ होना शुरू हो जाएं तो उसके बाद एड़मिशन नहीं मिलेगा इसलिए मैंने थ्रॉलेट कर दिया था कि सब एड़ हो जाएं तो उसके बाद मैं स्टार्ट करूँ और दूसरा मुझसे टाइमिंग पूछी जा रही थी टाइमिंग जो है वो डेली बेसिस पे अपलोड हो जाए करेगी होगे और दूसरी बात यह हैं कि साथ दिन का कॉर्स होगा यह साथ दिनपने जाया नहीं करने अब यह समझे कि यह साथ दिन आपकी आपके फिऊचर का सबह लिए इन साथ दिनों में आप अपना फ्यूचर बिना भी सकते हैं और बिगाड भी सकते हैं तो डेली बेसिस पे आप लोगों ने मुझे होंवर्क देना होगा होंवर्क जमा कराना होगा अच्छा ऑनलाइन जो हैं बहुत सारे काबिल टीचर्स दिखा रहे हैं बर कुछ लोग कहते हैं कि आनलाइन हम मतलब शॉर्ट हैंड सीखना नामूमकिन सी बात है नामूमकिन नहीं है ये मुमकिन है वो इस सुरत में कि जब आप लोग मुझे स्पोर्ट करेंगे मेरा ताउन करेंगे आप वो होगा इस तरह से कि मैं जो आप लोगों को होम वर्क दिया करूंगी वो आपने डेली बेसिस पे करना होगा अगर आप लोग होम वर्क नहीं करेंगे तो मैं आपको रिमूव कर दूंगी ग्रुप से मैं रिमूव कर दूंगी ऑनलाइन आप मेरी वीडियो देख सकेंगे यूट्यूब पे आप देखते नहींगे मेरी वीडियो स्कोर्स की बट उसका फाइदा नहीं होगा फाइदा तब ही होता है जब मैं आपका होमर्ट चेक करूँ आपकी आउटलाइन का बताओं कि आपकी आउटलाइन सी है या गलत है तो ये तब ही मुम्किन है कि जब मैं मकसद ही हमें आउटलाइन बनाना है जब आउटलाइन ही मुझे नहीं पता चलेगा कि आप लोग कैसी बना रहे हैं तो मुझे तो फिर सिखाने का फाइदा नहीं है अच्छा मुझे सिर्फ दो चीज़ें चाहिए आप से एक रेगुलेर्टी साथ दिन आपने प्रेजेंट रहने एक भी दिन चुटी नहीं करनी एक शॉर्ट हैंड में एक भी दिन चुटी करने का मतलब ये है कि आपने कोर्स अब नहीं सीख सकेंगे आप ये आप कोर्स सीख ही नहीं सकेंगे क्योंकि इसका हर लेक्चर इंपार्टेंट होता है और बहुत दिहान से सुनना पड़ता है ओके तो इसलिए मैं सिर्फ आप से दो चीज़ें मांग लिए हूँ एक रेगुलेर्टी और दूसरा हॉमवर्क हॉमवर्क मुझे जमा कराएंगे और रेगुलर रहेंगे तो इन्शालला आप लोगी शॉर्ट हैंड सीख जाएंगे और आप कुछ लोग कहते हैं चार दिन पड़के हम कहते हैं कि हमने शॉर्ट हैंड सीख ली शॉर्ट हैंड चार दिन का सवाल नहीं है शार्ट हैंड सिखना इतनी असान बात नहीं है आप शार्ट हैंड में तब ही एक्सपर्ट हो सकते हैं जब आप पूरा शार्ट हैंड कोर्स करेंगे यह साथ दिन का वरना आप एक्सपर्ट नहीं बन सकते और अगर आप एक्सपर्ट बन गए तो आप लोगों को एजीली जाब मिल जाएगी जाब मिलना कोई मुश्किल काम नहीं हो के और जब आप लोग बुग देखेंगे बुग देखेंगे तो आप लोगों को लगए का कि भई ये तो हम लोग बिलकुल कर दीने सकते ये क्या लिखा हुए ये तो सफ लाइने है तो जान लीजिए के लिए लाइने नहीं है सिरफ ये एक जुबान है जो हमें सीखनी होगी लाइस देखे आपको लगेगा कि ये बहुत मुश्किल है हम नहीं सीख सकते लेकिन हमने सीखनी है आप मुझे होंवर्क जमा कराएंगे और रेगुलर रहेंगे तो मैं इस बात का यकीन दिलाती हूँ कि आप शॉर्ट हैंड सीख जाएंगे जो बच्चा सीरियस नहीं होगा जो स्टूडर सीरियस नहीं होगा उसको मैं ग्रुप से रिमूव कर दूँगी आप मेरे साथ तावन करें मैं आपके साथ तावन करूंगी तो इंशालला हम अपने मकसद में कम्याब हो जाएंगे और जिस मकसद के लिए हम एकटे हुए हैं हमें चाहिए कि हम वो खुशी खुशी पूरा करें तो यह थोड़ा सा मैं आपको शार्ट हैंड के बारे में इंट्रोडूस करवा दिया कल से लेक्चर स्टार्ट हो जाएंगे और याद रखें मैंने सिर्फ आप से दो चीजे मांगी हैं कौन कौन सी रेगुलरिटी एंड हॉमवर्ग ओके इसके इलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए आप से ओके अलाहफेज